Hello friends, welcome back to the channel. देखिए, HPSC ने जो अभी आप लोगों का पीजीटी कॉमर्स का एग्जाम होगा, ठीक है, पीजीटी कॉमर्स का या सभी जो भी पीजीटी सब्जेक्ट्स है तो उन सभी का जो भी आपका स्क्रीनिंग लिया जाएगा तो उसका जो सिलेबस है उसको रिलीज कर दिया गया है। तो आप लोग जाके अपने अपने सब्जेक्ट का जो सिलेबस उसको चेक कर सकते हो। और आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे syllabus for the written examination for the PGT commerce की भी जो पीजीटी कॉमर्स है उसका आपका क्या सिलेबस रहने वाला है। और इसी के साथ ही ये जो सिलेबस है HPSC का, और इसकी इस सिलेबस को मैं आपको इसी चैनल पर, ठीक है, कंप्लीट सिलेबस मैं आपको कराऊंगी। और आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करके रख लेना। और आपको बिल्कुल रेगुलर बेस पर हम डेली का डेली एक एक टॉपिक उठाएंगे और उस टॉपिक को करेंगे। तो चलिए पहले हम बात करते हैं कि भी आपका सिलेबस क्या है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो आपका सिलेबस है उसको दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, पार्ट वन और पार्ट टू। पार्ट वन में है आपका बिजनेस स्टडीज एंड मैनेजमेंट, ठीक है, तो आपके बिजनेस स्टडीज मैनेजमेंट को रखा गया है। और जो पार्ट सेकंड है उसमें फाइनेंशियल अकाउंटिंग, तो वहाँ पे हम फाइनेंशियल मैनेजमेंट है या फिर जो अकाउंट्स की अगर हम बात करते हैं तो बेसिकली वहाँ पे उसकी बात करेंगे। तो यहाँ पे अगर मैं बात करती हूँ बिजनेस स्टडीज एंड मैनेजमेंट की, तो इसके अंदर आपका बेसिकली कौन कौन से चैप्टर है, कौन कौन से टॉपिक है। तो जैसे कि यहाँ पे इंट्रोडक्शन टू बिजनेस है, जिसके अंदर आपको कॉन्सेप्ट, करैक्टरिस्टिक्स, ऑब्जेक्टिव ये सब आपको करना है। इसी के साथ ही आपकी जो भी choice of forms of organisation है, large scale and small scale business क्या है। तो बेसिकली ये पूरा आपका इलेवंथ क्लास में से, यहाँ पे ना आपकी इलेवंथ और ट्वेल्थ, देखिए मैं बार बार आपको बोलती हूँ, जैसे अभी आपने htet की तैयारी की होगी तो उसमें भी जो मेन फोकस था वो इलेवंथ और ट्वेल्थ पर था। तो अगर आपने अभी htet की तैयारी के टाइम अगर अपनी इलेवंथ और ट्वेल्थ को अच्छे से कंप्लीट आपने अगर कर लिया है तो उन बच्चों का हाफ सिलेबस कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। तो उनकी तैयारी एक तरह से चली हुई है और हाफ फिफ्टी परसेंट सिलेबस उनका हो चुका है। और जो फिफ्टी परसेंट है, फिफ्टी परसेंट आपका जो फिर आपका बीकॉम और एमकॉम में से टॉपिक उठा रखी वे हमको करने हैं। तो यहाँ पे जैसे यहाँ पे अब फॉर्म ऑफ बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन है, ये सोल प्रोप्राइटरशिप है, ज्वाइंट हिंदू फैमिली है, पार्टनरशिप है, ज्वाइंट स्टॉक है, ठीक है। तो सारे के सारे कहाँ पे आपका क्लास इलेवंथ की बीएसटी के अंदर है। उसके साथ फिर आपका बिजनेस ओनरशिप है जिसके अंदर प्राइवेट पब्लिक सेक्टर, ये आपका जो भी मल्टीनेशनल कंपनी है ये सब आ जाएगा। उसके बाद बिजनेस सर्विसेज है, बैंकिंग, इंश्योरेंस, ठीक है। नेक्स्ट आपका ट्रेड है जिसके अंदर हम इंटरनल ट्रेड, जो आपका जो भी इंटरनल है, एक्सटर्नल ट्रेड है, होलसेल ट्रेड है, इन सब के बारे में हम बात करेंगे। एक्सपोर्ट है, इंपोर्ट है, ये सब क्या है। इसी के साथ ही भी डब्ल्यू टी ओ है, अंकटेड है, हमारा वर्ल्ड बैंक है, I am F है, इन सब के बारे में। फिर बिजनेस के अंदर जो आपके फाइनेंस के सोर्सेज है कि भी हम जो फाइनेंस है उसको कहाँ कहाँ से अरेंज कर सकते हैं, क्या क्या सोर्स हो सकते हैं, इक्विटी शेयर्स है हमारे, डिबेंचर्स है, अदर हमारे और भी सोर्सेज है, ठीक है। तो उन सभी के बारे में बात करेंगे। इसी के साथ ही क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज है, उन सब की बात करेंगे। उसके बाद फिर नेक्स्ट आपका social responsibility of business and business ethics. फिर नेक्स्ट आपका मैनेजमेंट स्टार्ट हो जाएगा कि भाई मैनेजमेंट क्या है, मीनिंग क्या। फिर प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट है जिसके अंदर आपके हेनरी फेयोल के जो फोर्टीन प्रिंसिपल है, आप सभी को पता है कि ये फोर्टीन प्रिंसिपल कितने इंपॉर्टेंट है और वहाँ से क्वेश्चन तो आना ही आना है, ठीक है।
फिर नेक्स्ट आपका बिजनेस इन्वायरमेंट है और फिर आपका मैनेजरियल फंक्शन है जो कि आपके है प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, स्टाफिंग, तो ये सब। फिर हम बात करेंगे फाइनेंशियल मैनेजमेंट की, जिसके अंदर हम जो भी हमारा कैपिटल स्ट्रक्चर क्या रहेगा, कैपिटल बजटिंग क्या है, लीवरेज क्या है, फिक्स्ड एंड वर्किंग कैपिटल हमारा, इन सब के बारे में हम बात करेंगे। फिर नेक्स्ट रहेगा फाइनेंशियल मार्केट, जिसके अंदर हमारा मनी मार्केट, कैपिटल मार्केट, ये सब इसके अंदर आ जाएगा, ठीक है। स्टॉक एक्सचेंज है, सेबी है। फिर है नेक्स्ट आपका ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट, तो जैसे ये एचआरएम है, ये आपके B B com M com level के टॉपिक आ जाएंगे, ठीक है। तो इन सबको भी हम करेंगे। मैन पावर क्या है आपका, ट्रेनिंग, डेवलपमेंट, रिक्रूटमेंट है। फिर मार्केटिंग आपका आ जाएगा कि भी मार्केटिंग क्या है, लेवल ऑफ मार्केटिंग, इसी के साथ ही प्रोडक्ट मिक्स और मॉडल ऑफ मार्केटिंग। नेक्स्ट आपका ओ बी है, ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर, तो जिसके अंदर आपका लीडरशिप है, पर्सनैलिटी है, मोटिवेशन है, तो ये सारे के सारे चैप्टर आ जाएंगे। तो यहाँ पे आप जो सिलेबस है उसको देख सकते हो और वन बाय वन हम कंप्लीट सिलेबस करेंगे। उसके बाद फिर आपका नेक्स्ट हमारा भी बीपीआर, ठीक है, means business process re engineer, T Q M, ठीक है, T Q M means total quality management, तो इन सब के बारे में हम बात करेंगे, क्वालिटी सर्कल, तो ये सारे के सारे क्या है, इमर्जिंग ट्रेंड्स इन मैनेजमेंट है। फिर कंज्यूमर प्रोटेक्शन है, ठीक है, आपका जो भी कंज्यूमर्स राइट्स है, तो जो कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट है उसके रिगार्डिंग इसमें बात की गई है। जैसे कि मैंने आपको बताया दो पार्ट्स में आपका सिलेबस है। सेकंड पार्ट आपका financial accounting and the financial statement analysis, तो इसके अंदर हम बेसिकली हम किसको स्टडी करेंगे, जो अकाउंटिंग रहने वाली है, अकाउंटिंग का मीनिंग क्या है, प्रोसेस ऑफ अकाउंटिंग क्या है, अकाउंटिंग प्रिंसिपल है। तो देखिए अभी यहाँ पे ध्यान से सुनना, जो भी कैंडिडेट अभी तक वीडियो के साथ बने हुए हैं तो ये जरूर ध्यान से सुनिए। जो आप वाला अकाउंटिंग वाला ये वाला पोर्शन है ना, ये ऑलमोस्ट मैंने करा दिया अभी, बिल्कुल जस्ट अभी मैंने स्टार्ट किया, जहाँ पे मैंने आपको केवीएस सिलेबस हमने मैंने बोला कि भाई केवीएस सिलेबस हम स्टार्ट कर चुके हैं। तो देखिए जो केवीएस का सिलेबस है और जो ये एचपीएससी का सिलेबस है ना, ऑलमोस्ट आपका सेम है। तो कुछ चैप्टर आपके अलग रहेंगे, कुछ टॉपिक अलग रहेंगे, वो मैं आपको बता दूंगी जैसे ही मैं वीडियो बनाऊंगी, वीडियो में मैं स्पेशली मेंशन कर दूंगी भाई ये टॉपिक आपका केवीएस में है या फिर नहीं है, या फिर एचपीएससी में है या फिर नहीं है, जैसा भी जो भी रहेगा वो मैं आपको वहाँ पे इन्फॉर्मेशन दे दूंगी। और वैसे ऐसा कुछ नहीं है कि भाई अगर एक दो एक्स्ट्रा टॉपिक अगर आपने कर लिया तो उसमें भी आपने कुछ गलत कर लिया, आपका ही फ़ायदा होगा, ठीक है। तो हो सकता है कि भी वहाँ से भी क्वेश्चन आ जाए, क्योंकि है तो आपका सब्जेक्ट कॉमर्स ही ना, और कॉमर्स से रिलेटेड आप लोगों के टॉपिक है, तो ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि भी एक दो एक्स्ट्रा टॉपिक अगर आप करके चले भी गए ना तो आपका ही बेनिफिट है, तो फिर आपका एक भी क्वेश्चन गलत होने के चांसेस नहीं होंगे। तो देखिए मैंने अकाउंटिंग करा दिया, meaning, objective, qualitative characteristics of the accounting information, ये सब मैंने अभी अभी कराया जस्ट, ठीक है। तो आप लोग जो भी एचपीएससी स्क्रीनिंग की तैयारी कर रहे हैं वे इन वीडियोस को देखिए और अपनी जो तैयारी है ना यहाँ से स्टार्ट कर दीजिए। आप भी अगर आप मेरे साथ अपनी तैयारी करना चाहते हो तो मैंने आपकी अकाउंटिंग स्टार्ट कर रखी है और अकाउंटिंग के अंदर मैंने अकाउंटिंग प्रिंसिपल भी आप लोगों को करा दी है, अकाउंटिंग कॉन्सेप्ट भी करा दी है। तो अभी जो यहाँ पे जो टॉपिक आपका बचा हुआ है ये बचा हुआ है अकाउंटिंग स्टैंडर्ड और cash and accrual basis of accounting. तो जैसे ही मैं ये टॉपिक करा दूंगी तो आपका जो एचपीएससी वालों का ये वाला जो टॉपिक है ना, ये वाला जो सिलेबस है, ठीक है, यहाँ पे देख सकते हो ये आपका कंप्लीट हो जाएगा। तो कहीं ना कहीं मैं बोल सकती हूँ कि भी एच पी एस सी स्क्रीनिंग की भी तैयारी साथ के साथ चली हुई है। तो आप लोग ये मत सोचना कि भाई मैं फिर से आपको अकाउंटिंग करवाऊंगी एच पी एस सी वालों के लिए अलग से वीडियो, और जहाँ पे मैं स्पेशली मेंशन करूँगी कि भाई ये एच पी एस सी वालों के लिए, ठीक है। देखिए ऐसे तो काम नहीं चलेगा ना, इतना टाइम भी नहीं है और फिर वही वही बात मुझे रिपीट करनी है, तो इससे अच्छा आप लोग उसी वीडियो को देख लेना। और वहाँ पे इसलिए जो थंबनेल है ना, थंबनेल के अंदर फिर मैंने वहाँ पे नीचे लिख भी रखा कि भाई ये एच पी एस सी के लिए भी है, डी ट्रिपल एस बी के लिए भी, सबके लिए ही है। मैं बार बार आप लोगों को ये बोलती हूँ सबके लिए है, ऐसा नहीं है कि भाई आपको एक ही, एक ही उस, उस जो आपका डिपार्टमेंट है या जो जहाँ पे भी वैकेंसी के वी एस में निकली है तो ये सिर्फ के वी एस के लिए है, डी एस एस बी में निकली है तो डी एस एस बी के लिए, ठीक है। तो देख लेना ये वाला टॉपिक आप लोगों का भी हो चुका है, तो आप जाकर उन वीडियोज़ को देखिए और अपना जो टॉपिक है उसको अच्छे से तैयार कीजिए। और अभी आप लोगों के पास टाइम है, आप चाहो तो अपने नोट्स भी बना सकते हो, क्योंकि जब आप रिवाइज करोगे तो उस टाइम ये जो नोट्स अभी आप बनाओगे उस टाइम आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प हो जाएगी, ठीक है। तो चलिए फिर अभी सिलेबस आगे बता देती हूँ। तो आगे हमें जो फाइनेंशियल अकाउंटिंग के अंदर करना है, वाउचर्स हमारे क्या है, ठीक है, ट्रांजेक्शन अकाउंटिंग इक्वेशन है, rules of debit and credit, जो हमारे टाइप्स ऑफ अकाउंट्स है, जैसे कि आपका नॉमिनल अकाउंट है, रियल अकाउंट है, पर्सनल अकाउंट है, ये सब यहाँ पे हम पूरी बात करेंगे। Trial balance, rectification of error, फिर हमारा अकाउंटिंग फॉर डेप्रिसिएशन है, प्रोविजन रिजर्व्स हमारे क्या है, बिल्स ऑफ एक्सचेंज है, नॉन प्रॉफिट फॉर ऑर्गेनाइजेशन है, पार्टनरशिप है। तो ये सारा का सारा आपका किसमें आ जाएगा, फाइनेंशियल अकाउंटिंग के अंदर। फिर accounting for joint stock company, share capital है, फॉरफीचर ऑफ शेयर्स है, ठीक है, रीइश्यू ऑफ शेयर्स है, डिबेंचर है। फिर आपका फाइनेंशियल स्टेटमेंट एनालिसिस आ जाएगा, जिसके अंदर हम टूल्स ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट करेंगे, जैसे कि हमारे एनालिसिस करने के आपका कंपेरेटिव स्टेटमेंट है, कॉमन साइज स्टेटमेंट है, ये सब के सब इसके अंदर आ जाएगा। फिर हमारा फंड्स फ्लो स्टेटमेंट है, कैश फ्लो स्टेटमेंट है, इसी के साथ ही कॉस्ट अकाउंटिंग है, जिसके अंदर हम बात करेंगे जॉब कॉस्टिंग की, प्रोसेस कॉस्टिंग की, मार्जिन कॉस्टिंग की। फिर हमारा थोड़ा सा पोर्शन कंप्यूटर से रिलेटेड भी है कि भाई कंप्यूटर का क्या यूज है, क्या रोल है, इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटर है, तो ये ज़्यादा नहीं है, थोड़ा सा इसको भी हम कर लेंगे। Accounting and database management system है, ठीक है, ये सब आ जाएगा। फिर inflation accounting and accounting for human resource of an organisation and social responsibility. तो ये बेसिकली आपका कॉमर्स का सिलेबस है एच पी एस सी स्क्रीनिंग के लिए। तो अभी आपको सिलेबस पता चल चुका है और मैंने तैयारी भी स्टार्ट कर दी है अकाउंटिंग के अंदर। ऑलमोस्ट आज या कल में आपको अकाउंटिंग स्टैंडर्ड को हम लास्ट में करेंगे, बस अकाउंटिंग स्टैंडर्ड में अभी नहीं कराऊंगी क्योंकि अभी करेंगे तो शायद हम भूल जाएंगे, ठीक है, तो इस इसलिए इसको थोड़ा लास्ट में करेंगे, बाद में इसको कराऊंगी। तो आज या कल में आपको ना cash and accrual basis of accounting topic मिलेगा, तो इसी के साथ ही एचपीएससी वाले जो बच्चे हैं उनका ये वाला टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा अगर आप मेरे साथ तैयारी कर रहे हो तो, ठीक है। फिर नेक्स्ट हमारा, फिर हम अभी मैंने अकाउंटिंग उठा रखी है, तो फिर प्रोसेस ऑफ अकाउंटिंग ये सब हम करेंगे। तो कुछ टाइम तक तो हम अभी मैं अकाउंटिंग की वीडियोज आपको दूंगी और फिर जैसे ही ज़्यादा बच्चे जुड़ जाएंगे, ठीक है, ये आप लोगों को डिपेंड करता है कि जितने ज़्यादा बच्चे होंगे फिर उतनी ज़्यादा वीडियोज आप लोगों के लिए लेकर आएंगे। फिर मैं कोशिश करूँगी कि भाई एक दिन में कम से कम आप लोगों को दो वीडियो मिले, एक तो आपकी अकाउंट्स से रिलेटेड हो और जो एक जो सेकंड वीडियो होगी आपकी बिजनेस में भी हम स्टार्ट कर दें, ठीक है, बिजनेस स्टडीज एंड मैनेजमेंट है, वहाँ से भी एक एक टॉपिक उठाना हम स्टार्ट कर देंगे। तो फिर इस तरह से हम अपने दोनों ही पार्ट्स को साथ में लेकर चलेंगे। लेकिन अभी कुछ दिन के लिए रुक जाना, अभी कुछ दिन के लिए तो आपको एक एक वीडियो ही मिलेगी अकाउंट्स की, तो तब तक आप जितना हो सके ना उतने बच्चों को हमारे चैनल के साथ जोड़ दीजिए, ठीक है, जितना उसके जो वीडियो है उसको शेयर कीजिए ताकि और बच्चे भी जुड़ सकें और फिर सभी मिलकर हम क्या करेंगे, अपनी HPSC स्क्रीनिंग की प्रिपरेशन करेंगे और अब की बार हम अपना सिलेक्शन लेकर रहेंगे और 2023 में हमारा सिलेक्शन हो जाएगा। अगर फैब के अंदर हमारा एग्जाम हुआ तो फिर जल्दी आप लोगों की ज्वाइनिंग भी हो जाएगी, ठीक है। तो कोशिश रहेगी कि ज्वाइनिंग अप्रैल तक हो जाए, तो वही एक अप्रैल से हम स्कूल को ज्वाइन कर लेंगे। फिर देखिए ये मैंने आपको सिलेबस बताया आपका सब्जेक्ट का, कॉमर्स का, और फिर आपका ये जैसे कि आप सभी को पता है कि भाई जो आपका एग्जाम होगा 150 मार्क्स का रहेगा, तो 150 में से 100 मार्क्स तो आपके सब्जेक्ट के है, तो सब्जेक्ट आपकी इंपॉर्टेंस आप देख सकते हो कितनी है। तो सब्जेक्ट को अपना बिल्कुल स्ट्रॉन्ग कर लीजिए और कोशिश कीजिए कि 100 में से ना आप 95 प्लस स्कोर करो, ठीक है, नहीं तो 90 प्लस तो ज़रूर स्कोर करो किसमें, सब्जेक्ट में, और अगर आप चाहोगे तो कर भी सकते हो। और इसी के साथ ही फिर आपका ये जो 50 मार्क्स का रहेगा अदर सेक्शन, जिसके अंदर आपके एजुकेशन साइकोलॉजी आ जाएगी, तो यहाँ पर ये देख लेना, और तो यहाँ पे आप लोग ये देख लेना, ठीक है। इसके बाद फिर आपका आगे है pedagogy and teaching learning material, ठीक है। तो ये आपके अब आप अपना देख लेना भाई कैसे कहाँ से आपको तैयारी करनी है इस पार्ट की, जो फिफ्टी मार्क्स का आपका कॉमन पेपर रहेगा। फिर जनरल आ जाएगा आपका, जनरल के अंदर वही जनरल रिलेटेड आपका जीके आ जाएगी हरियाणा की, फिर आपका मेंटल एबिलिटी वही आपका मैथ्स रीजनिंग ये सब आ जाएगा इसके अंदर, decision making and the solving problem. तो ये आपका सारा का सारा सिलेबस यहाँ पे गिवन है HPSC का स्क्रीनिंग का। तो तैयारी में अभी से जुट जाइए और अभी आप लोगों की बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन भी हो जाएगी और जल्दी ये स्टेट का रिजल्ट आ जाएगा और फिर आप अप्लाई कर देना जो आपकी वैकेंसी जा रखी है पीजीटी की। और जैसे ही आप अप्लाई करोगे तो फिर आपके पास टाइम बिल्कुल भी नहीं है, दो महीने मुश्किल से आपको मिलेंगे। अगर फैब के अंदर आपका एग्जाम ले लिया गया तो फिर समझना कि दो महीने भी नहीं है और दो महीने में आपको पूरा डिटेल में स्टडी करनी है। देखिए स्टेट का जो आपका एग्जाम हुआ है, स्टेट का जो पेपर है ना, वो तो बिल्कुल लो लेवल उसको समझ सकते हो। वहाँ पे आप एक महीना भी अगर तैयारी करते हुए हो तो एक महीने की तैयारी में ही आप स्टेट को क्या कर सकते हो, क्वालिफाई कर सकते हो। स्टेट का लेवल कोई ज़्यादा ये नहीं है कि भाई स्टेट को क्वालिफाई करना कुछ बड़ी बात है, ठीक है।
और आपने जिन्होंने भी क्वालिफाई किया है या जिन्होंने अभी एग्जाम दिया होगा तो उन्होंने लेवल भी देख लिया होगा कि भाई किस तरह के क्वेश्चन स्टेट में पूछे गए हैं। तो बिल्कुल भी हार्ड आपका पेपर नहीं रहता है स्टेट का। लेकिन अभी जो स्क्रीनिंग का होगा ना, इसके लिए आपको दबा के मेहनत करनी होगी, क्योंकि ये नौकरी का एग्जाम है भाई, इससे आपको जॉब लगेगी। ये तो जस्ट आपका स्टेट तो क्या था, क्वालिफाई नेचर था, तो इसलिए वहाँ पे तो उसको तो क्वालिफाई इजीली कर लेते हैं, एक महीने की तैयारी में हम कर सकते हैं, ठीक है। थोड़ा सा भी हम तैयारी करें तो स्टेट क्वालिफाई हो जाता है, लेकिन स्क्रीनिंग के लिए आपको ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। अब ये जो टॉपिक है ना स्टेट में जैसे ऊपर ऊपर से किए थे ना, लेकिन स्क्रीनिंग में हमें पूरा डिटेल में करने पड़ेंगे, बिल्कुल गहराई में जाना पड़ेगा, डेप्थ अंडरस्टैंडिंग हमें लेनी पड़ेगी। और इसी के साथ ही जो आपका स्क्रीनिंग है इसमें क्या है, नेगेटिव मार्किंग है, तो पूरा ध्यान से हमें एक एक जो स्टेप हमें उठाना ना, बहुत सोच समझ के उठाना, ठीक है। तो तैयारी में अभी से लग जाना और चैनल के साथ बने रहना, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जितना हो सके उतना वीडियो को शेयर कीजिए, और जितना आपका साथ होगा उतना ही अच्छा कंटेंट आप लोगों को मिलेगा। और मैं आपको विश्वास कीजिए, ठीक है भाई, यहाँ पे मैं यही बोलना चाहूँगी कि भाई विश्वास करके देखना, मैं पूरी कोशिश करूँगी, ठीक है, कि आप लोगों का अगर आप कोई बैच भी नहीं खरीदोगे ना तो मैं कॉमर्स कॉमर्स की गारंटी मैं लेती हूँ कि भाई कॉमर्स का सिलेबस मैं आप लोगों को कंप्लीट कराऊंगी, ठीक है, और बिल्कुल अच्छे से हम करेंगे। आ, लेकिन फिर से वही बोलूँ बोलना चाहूँगी कि भाई आप लोगों का साथ चाहिए, आप लोगों का सपोर्ट चाहिए। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। कोई भी सजेशन हो तो कमेंट सेक्शन में आप मुझे बताइए, ठीक है, फिर जैसी भी आप लोगों की सजेशन रहेगी उसके अकॉर्डिंग काम किया जाएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.